सो, एक जो इसका नोट है और इसकी जो फ्रेगनेंस है, मतलब जो खुशबू है, वो एक गुलाब के नोट के जैसा है, गुलाब के फेवर के जैसा है, जिसकी वजह से इसे हम Rose Crystal मानते हैं। क्रिस्टल किस बेस में, क्योंकि ये जो पाउडर्स आपको दिख रही होंगी तो ये थोड़ा सा इसमें चिकनापन आपको देखने को मिलेगा, थोड़ा चमकीलापन जो है ये पाउडर्स होती हैं, जिसकी वजह से हम इसे क्रिस्टल का नाम देते हैं। और बेसिकली इसका यूज़ जो है वो आगे वीडियोज़ में हम बात करेंगे। तो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा rose crystal. So hello friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे। सो, पिछले वीडियोस में हमने बात की थी फोर टाइप्स फिक्सेटिव, जिसमें से मैंने सिर्फ एक टॉपिक के बारे में बात किया था, जैस्मिन क्रिस्टल के बारे में। सो, आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे तीनों और जो टॉपिक्स है। Yara Yara के बारे में हमने पहले ही वीडियोस में बात कर ली है। सो, अगर वो वीडियोस आप नहीं देखे हो ना तो वीडियो जाके आप ज़रूर देखिए। सो, दूसरे टॉपिक्स में आज हम बात करेंगे Rose Crystal और Yara Yara और इंडोल के बारे में। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि Agarbatti business से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन जो है हमारे channel पर आपको मिलती रहेंगी, तो channel को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। सो ज़्यादा टाइम ख़राब ना करते हुए हम बात करते हैं टॉपिक के ऊपर। तो सेकंड टॉपिक हम अपना लेंगे Rose Crystal के बारे में, और Rose Crystal जो है होता कैसे है वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो ये सामने आप देख पा रहे होंगे, तो ये है हमारा Rose Crystal. देखने में आपको वाइटनेस दिखेगी, थोड़ा सा चिकनापन इसमें होता है और ये क्रिस्टल फॉर्म में, मतलब एक चमकीलापन आपको देखने को इसमें मिलेगा। और बेसिकली इसका जो रोज़ टाइप के जो कंपाउंड्स होते हैं उसमें तो यूज़ किया ही जाता है, उसके साथ साथ हम जो हमारी कुछ पाउडर फॉर्म्स की अगरबत्तियाँ होती हैं उसमें भी हम यूज़ कर लेते हैं। तो ये हो गया हमारा Rose Crystal. और इसके बाद में जो हमारा दूसरा जिसके बारे में हम बात करना चाहेंगे वो है हमारा Yara Yara. Yara Yara को काफ़ी सारे लोग जानते होंगे क्योंकि ये रेगुलर चीज़ों में आ चुकी है। पहले लोग इसके बारे में नहीं जान पाते थे, लेकिन अभी के टाइम पे जिस तरीके से इसका यूज़ होता है तो मेरे ख्याल से काफ़ी सारे लोग इसके बारे में जानते होंगे। Yara Yara बेसिकली ये भी क्रिस्टल फॉर्म का ही पाउडर है। दिखने में आपको जिस तरीके से Rose Crystal दिखती है उसी तरीके से ये भी दिखती है। काफ़ी ये जो है आपको लाइट दिखेगा, हल्का चिकनापन इसमें भी दिखेगा। और इसका नोट जो है किसी परफ्यूम, बेसिकली जो परफ्यूम के कॉम्बिनेशन होते हैं उस तरीके से आपको नहीं मिलेगा देखने को, क्योंकि इसका बेसिक जो नोट होता है वो एक उडी, मतलब मैं कहना चाहूँ तो एक बेसिक फिक्स परफ्यूम्स जिसे हम बोलते हैं, तो एक ख़ास तरीके की जो सुगंध निकलती है ना उडी, वुड के बेस में मान के चलो हम, तो उस तरीके से इसकी फ्रेगनेंस जो है निकल के आती है। और ये किसी भी टाइप के अंदर, किसी भी टाइप की अगरबत्ती के अंदर ये मेंटेन करके रख लेती हैं, मतलब एक बूस्टर के रूप में हम इसे मान सकते हैं।
लेकिन इसमें एक भ्रामक जो चीज़ें हैं जो लोगों को पता नहीं है वो मैं आपको बताता हूँ। कई कई लोग जो है मुझे बोलते हैं कि क्या इसे हम डीपी ऑयल में डाल सकते हैं, तो क्या कोई बोलता है कि हम इसे परफ्यूम में यूज़ कर लेंगे, तो ये सही तरीका नहीं है। इसका बेसिकली ये भी केमिकल का एक फॉर्म ही है जिसको ना तो डीपी ऑयल में आपको यूज़ करना है ना ही परफ्यूम में। ये दोनों तरीके की चीज़ों में यूज़ नहीं की जाती। अगर आप ज़बरदस्ती इसे यूज़ करोगे तो ये परफ्यूम के साथ साथ आपका Yara Yara का जो नोट होगा वो दोनों को ख़राब कर देगा। तो इसे परफ्यूम और डीपी ऑयल में यूज़ नहीं किया जाता, ना ही इसे किसी तरीके के ब्लैक अगरबत्ती के प्रीमिक्स में यूज़ किया जाना है। कई लोग बोलते हैं कि ब्लैक प्रीमिक्स में इसमें इसे इसको डालने से उसकी जो फ्रेगनेंस और जो चारकोल की जलने की जो बदबू है वो दूर हो जाती है। कई कई लोगों को कई कई लोगों ने मुझे फ़ोन करके ये ऐसा आ, बताने की कोशिश किया था कि ऐसा ऐसे करने से ऐसा होता है, लेकिन इसके बारे में मैंने पहले और वीडियो डाली हुई थी कि ब्लैक अगरबत्ती में बिल्कुल Yara Yara का यूज़ नहीं करना है और अभी भी इसका यूज़ ब्लैक बत्ती के अंदर नहीं होना चाहिए मेरे ख्याल से। और जो करते हैं वो भी अपना केमिकल रिएक्शन ही करेंगे, आपका परफ्यूम भी ख़राब होगा, डीपी ऑयल भी ख़राब होगा और आपकी जो अगरबत्तियाँ उसमें से डीप होंगी वो भी ख़राब होंगी। तो इसको आप ध्यान रखें। और इसे जो है आपको किस तरीके से यूज़ करना है वो मैं बताता हूँ। जैसे कि हमने जैस्मिन के बारे में बात किया था, तो जैस्मिन को जैसे हमारा ड्राई फॉर्म की अगरबत्ती सूखी अगरबत्तियाँ होती हैं जिसको हम डीपिंग के प्रोसेस नहीं करते, मतलब उसको डीप नहीं करते, उस तरीके की अगरबत्तियों में आप इजीली यूज़ कर सकते हो, वो हंड्रेड परसेंट आपको ये रिजल्ट देगा Yara Yara Powder. तो उसमें से हमारा होता है दूना अगरबत्ती, जैसे जानते होंगे सूखी अगरबत्तियाँ हैं, खाली इसको प्रीमिक्स में जो इंग्रेडिएंट्स होता है वो प्रीमिक्स में डलता है, उसके बाद मशीन से बनने के बाद सुखाने के बाद सीधा पैकिंग। तो उसी तरीके से हमारा Loban अगरबत्ती हो जाता है, Masala agarbatti हो जाता है, और जो काउडंग से बनाने वाली, चाहे वो अगरबत्तियाँ हो, चाहे वो धूप स्टिक हो, चाहे वो धूप कोन हो, तो उसमें भी इसका यूज़ किया जा सकता है। और इस तरीके के जो प्रीमिक्स पाउडर में अगर आप यूज़ करोगे तो हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। बस डिपेंड ये करेगा कि ये जो आपका Yara Yara क्रिस्टल फॉर्म का जो पाउडर है वो कितना स्ट्रॉन्ग है। बेसिकली इसे भी 10 से 15 ग्राम से लेके 20 ग्राम तक यूज़ किया जाता है एक के जी प्रीमिक्स के अंदर। खाली आपको जो जो प्रीमिक्स का आपका इंग्रेडिएंट है उसमें इसको इसी तरीके से जो आपका मात्रा है, जिस मात्रे में आप डालना चाहते हो उस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हो। सो बेसिकली जो है इसका यूज़ हमें किस तरीके से करना है उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। सो, जैसे कि एक एग्जांपल लेता हूँ मैं Loban अगरबत्ती का। जैसे कि हम Loban अगरबत्तियाँ बनाते हैं तो हमारा एक प्रीमिक्स का बेस होता है जिसमें से हम ये Yara Yara हम डालेंगे 15 से 20 ग्राम एवरेज। 15 से 20 ग्राम डालने पर क्या होगा, जो Loban का हमारा प्रीमिक्स है, जैसे कि उसमें हो जाता है हमारा, जैसे कि हम टी वन से बना रहे हैं तो टी वन पाउडर के साथ में हमारा जाता है, हम जोस पाउडर यूज़ करते हैं या फिर ग्वार गम यूज़ करते हैं, या फिर उसमें से Loban का कॉन्सेंट्रेट हम यूज़ करते हैं।
थोड़ा सा हम उसमें राल पाउडर भी डाल लेते हैं और जो है उसमें से परफ्यूम जो है इंक्लूड कर देते हैं लोभान का। लोभान कॉन्सेंट्रेट पाउडर भी होता है और थोड़ा सा नोट और बढ़ाने के लिए, हैवी करने के लिए परफ्यूम भी हम डाल देते हैं। तो इस तरीके से हमारा लोभान का जो है प्रीमिक्स बन जाता है। सो, उस प्रीमिक्स में क्या है, सारी चीज़ें तो हमने डाल ली। उसके बाद जब हम Yara Yara का यूज़ करते हैं तो वो जो चीज़ें लगी हुई हैं उसमें लोभान का कॉन्सेंट्रेट और लोभान का परफ्यूम, उसको ये लॉक करके रखेगा। मतलब उस वो जो परफ्यूम है, जैसे कि बहुत सारी जो आपने कमियां देखी होंगी, तो अगरबत्ती प्रीमिक्स बनाने तक बहुत अच्छा खुशबू आता है, लेकिन मशीन में बनने के बाद, सुखाने के बाद वो उड़ जाती है, फ्रेगनेंस नहीं आता। बेसिकली बिजूरो भी बिल्कुल भी फ्रेगनेंस उसमें से नहीं आता। तो उसी चीज़ को जो है ये लॉक करके रखती है आपकी Yara Yara Powder. तो कुछ इस तरीके से जो है हमारा Yara Yara है और इसके बारे में काफ़ी सारी चीज़ें आपको पता लग चुकी होंगी। आगे हम बात करते हैं इंडोल के बारे में। बेसिकली इंडोल भी कुछ इसी तरीके के जो है केमिकल्स पाउडर्स हैं, जिसके जो एक तरीके का एक फिक्सेटिव परफ्यूम इसे माना जाता है, जो कि परफ्यूम्स के नोट्स में ये ज़्यादातर यूज़ होता है। और इंडोल के बारे में काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं वो आप देख सकते हैं। और जब भी मेरे पास ये चीज़ें अवेलेबल होगी, जैसे कि इंडोल मेरे पास आएगा भी, मैं आ, कुछ जो केमिकल सप्लायर है उनसे अभी हमारी बात हो रही है, तो जैसे ही मिलता है तो मैं इसके बारे में आपको अपडेट कर दूंगा। और इसके जो यूजेज़ हैं, क्योंकि बेसिकली क्या है, मेरा एक स्वभाव है, जब तक मैं किसी चीज़ों को अपने तरीके से यूज़ नहीं कर लेता, नहीं जान पाता, तब तक उसको बताने का मतलब नहीं निकलता। इसलिए मैं इसके बारे में आपको ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं बता पाऊँगा। लेकिन ये हमारी जो फोर टाइप्स फिक्सेटिव केमिकल्स हैं उसके अंदर ये आती हैं, इसके वजह से मैंने इसको नोट कर लिया था। तो इसके बारे में आने वाले वीडियोस में हम बात कर लेंगे जब भी मेरे पास ये इंग्रेडिएंट्स अवेलेबल होंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। जैसे कि हमारा है ये फोर टाइप फिक्सेटिव केमिकल्स के बारे में, केमिकल्स और पाउडर्स, जिसमें से जैस्मिन हो गया हमारा, जो फर्स्ट वीडियो में हमने इस टॉपिक के ऊपर बात किया था। उसके बाद रोज Rose Crystal हो गया और Yara Yara, जो कि अभी के वीडियो में हमने बात की है, और इंडोल के बारे में हम आगे बात करते रहेंगे। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियोज़ आपको अच्छी ज़रूर लगी होंगी और मिलते हैं आने वाले किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।